Hello, welcome to exam help blogger study channel. दोस्तों, आपने देखा होगा कि कुछ टाइम से online का जो क्रेज़ है, ONLINE STUDY करने का जो क्रेज़ है, वो इतना ज़्यादा बढ़ता जा रहा है india में, क्योंकि काफ़ी नई नई ये एडवांस टेक्नोलॉजीज़ आई हैं हमारे भारत में। और कुछ टाइम तक तो पहले इंटरनेट भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ करता था, बट कुछ टाइम से देखा जा रहा है कि जब से जियो आया है और काफ़ी सारे जो इंटरनेट प्लान्स हैं वो इतने सस्ते हो गए हैं, और जिसने ONLINE STUDY को काफ़ी इसका जो दायरा है वो बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया है। तो हम ये देख रहे हैं कि काफ़ी सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। आज हम देखने वाले हैं कि क्या इसके advantages हैं, यानी कि ONLINE STUDY करने के क्या-क्या advantages हैं और साथ में क्या-क्या disadvantages हैं, यानी कि नुकसान हैं। तो आज हम इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं कि क्या-क्या फ़ायदे हैं, क्या-क्या नुकसान हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम डिस्कस करने वाले हैं इसको कि इसके क्या बेनिफिट हैं, यानी कि क्या फ़ायदे हैं। तो जो पहला इसका फ़ायदा है वो ये है कि इसकी जो रीच है वो लिमिटेड नहीं है, यानी कि अनलिमिटेड रीच है। अब मान लीजिए मुंबई में या दिल्ली में कोई बहुत अच्छे टीचर हैं, तो गांव का बच्चा उनसे कैसे क्लासेस लेगा? या तो गांव के बच्चे को मुंबई में आना पड़ेगा, दिल्ली में आना पड़ेगा, ऐसी जगहों पर आना पड़ेगा, बड़े महानगर में आना पड़ेगा, बड़े प्लेसेस पर आना पड़ेगा, या फिर उस टीचर को वहाँ जाना पड़ेगा। बट online क्लासेस के ज़रिए ये पॉसिबल हुआ है कि ईजीली घर बैठे ही विलेज में ही एक बच्चा जो कि गांव में बैठा है वो आ, किसी भी टीचर से सीख सकता है। अच्छे से अच्छे टीचर अवेलेबल हो सकते हैं online क्लासेस के थ्रू। और इसी के साथ साथ online जो क्लासेस हैं वो बहुत ही ज़्यादा कन्वीनियंट है। आपको कहीं जाना नहीं है, आपको घर में ही बैठना है, घर में ही study करनी है। आपके लिए काफ़ी ईजी हो जाता है कि आप घर में बैठकर ही बहुत अच्छी study कर सकते हैं। online क्लासेस का एक बहुत बड़ा जो फ़ायदा है वो ये है कि आपको यूनिवर्सल स्किल्स मिलती है। भी बाउंडेशन नहीं है कि आपको आ, अगर कोई टीचर अपॉइंट हुआ है तो आपको उसी से पढ़ना है, जैसे कि स्कूल और कॉलेजेस में होती हैं कि अगर आपको उस टीचर का पढ़ाया हुआ ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर नहीं हो रहा है तो आपको ज़बरदस्ती उसी टीचर से पढ़ना है क्योंकि मजबूरी है। तो ऐसी मजबूरी यहाँ पर online क्लासेस में नहीं होती, यूनिवर्सल है। आप चाहे अपने देश के किसी टीचर से पढ़ना चाहते हैं तो वो आपकी मर्जी है, आप विदेशों में पढ़ना चाहते हैं, विदेश के किसी टीचर से ज्ञान लेना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है। तो काफ़ी कन्वीनियंट है इस मामले में देखा जाए तो online. देखिए, ONLINE STUDY का एक ये भी फ़ायदा है कि ये लाइफ लॉन्ग लर्निंग है, यानी कि कभी ना रुकने वाला एक ऐसा प्रोसेस है जो कि एक ऐसा बिल्ट हो गया है। यानी कि मान लीजिए कभी यूट्यूब पे कोई भी वीडियो डली हुई है तो वो हमेशा के लिए यूट्यूब पे ही रहने वाली है, जब तक यूट्यूब रहेगा वो हमेशा के लिए यूट्यूब पे ही रहने वाली है, वो कभी हटने नहीं वाली। और इसमें कोई ऐसी बाउंडेशन भी नहीं है। कभी कभार क्या होता है कि हमें कोई लेक्चर क्लियर नहीं होता है तो हमारे पास ऐसी फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं कि हम उसी टीचर से वही लेक्चर दोबारा दोबारा एक बार, दो बार, तीन बार उसको लेक्चर को कवर कर सके। बट यहाँ पर आप एक बार अनलिमिटेड चांसेस हैं, यहाँ पे आप एक वीडियो को जितनी बार देखना चाहें उतनी बार देख सकते हैं। इसका बहुत अच्छा एडवांटेज ये है कि ये फाइनेंशियल बहुत अच्छा है, बेनिफिट देता है। क्यों? क्योंकि online कोर्सेज जो हैं वो देखे गए हैं कि ये जो दूसरी क्लासेस होती हैं जो कि हम पर्सनली जाकर लेते हैं उससे काफ़ी सस्ते होते हैं। यानी कि अभी जो मार्केट में online क्लासेस चल रही हैं वो काफ़ी सस्ती हैं, यानी कि इकोनॉमिकल भी ONLINE study होती है। ONLINE study आपको सेल्फ डिसिप्लिन बनाती है, यानी कि आपको सेल्फ डिसिप्लिन भी सिखाती है, यानी कि आपको खुद से ही अपनी चिंता करनी होगी। क्योंकि देखिए यहाँ पर किसी का वो तो है नहीं, किसी का प्रेशर तो है नहीं सर पर, तो हमें खुद से ही अपनी चिंता करनी होगी कि हमें इसी टाइम पढ़ना है, हमें online क्लासेस लेनी है। तो ये सेल्फ डिसिप्लिन का भी काम करती है। चलिए अब बात कर लेते हैं इसके डिसएडवांटेज के बारे में, यानी कि इसमें क्या-क्या कमियां हैं। देखिए सबसे पहली जो इसमें कमी है वो ये है कि आपको एक्टिव लर्नर होना पड़ेगा। अगर आप एक्टिव लर्नर नहीं हैं, क्यों? क्योंकि आपके सर पे कोई भी ऐसी आ, आपके सर पे कोई नहीं बैठा है, कोई भी टीचर आपको डंडा मारकर ये बताने नहीं वाला है, नहीं आपको करना है, यानी कि कोई सख्ताई नहीं है, आपको खुद से ही अपना टीचर बनना पड़ेगा और आपको डिसिप्लिन लाना ही लाना पड़ेगा अपनी लाइफ में, तो ही आप online क्लासेस का एडवांटेज ले सकते हैं। यानी कि आपको सेल्फ डिसिप्लिन तो होना ही पड़ेगा। अगर आप सेल्फ डिसिप्लिन नहीं है, अपने आप को नहीं बनाते हैं, तो फिर आपके लिए ये डिसएडवांटेज होने वाला है। ऐसे देखा जाए तो इसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी की नहीं होती, तो एक जो इसका सबसे बड़ा जो डिसएडवांटेज है वो ये है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं होती, क्योंकि हम अक्सर ये करते आ रहे हैं कि ज़्यादातर जो रिस्पॉन्सिबिलिटी हम सेट करते हैं वो कुछ टीचर की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी सेट कर देते हैं। फॉर एग्जांपल हम स्कूल टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी कॉलेज में है तो कॉलेज इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं तो इंस्टीट्यूट के टीचर की हम रिस्पॉन्सिबिलिटी सेट करते हुए आ रहे हैं अब तक। लेकिन online में आप किसको क्या बोलेंगे, यानी कि online में सिर्फ आप खुद ही अपने रिस्पॉन्सिबल हैं। देखिए online क्लासेस जो होती हैं उसमें जो ओवरऑल ग्रोथ होती है, ओवरऑल ग्रोथ का मतलब यहाँ पर क्या है कि जब आप कॉलेजेस में जाते हैं, जब आप schools में जाते हैं, इंस्टीट्यूट्स में जाते हैं, तो आपका पर्सनल इंटरेक्शन होता है, आपकी टीचर के साथ होता है, आपके फ्रेंड्स के साथ होता है, बाकी सबके साथ होता है, एनवायरनमेंट में होता है, जिससे कि क्या होता है आपकी साइकोलॉजिकल जो ग्रोथ है वो बढ़ती है, आपकी फिजिकल ग्रोथ बढ़ती है, मेंटली आप बहुत प्रिपेयर होते हैं कई सारी चीज़ों के लिए। तो यहाँ पर ये डिसएडवांटेज है क्योंकि आपको बंद एक कमरे में ही यहाँ पर एजुकेशन लेनी है, तो ये आपके लिए एक डिसएडवांटेज बन। देखिए इसका एक जो डिसएडवांटेज है वो ये भी है कि यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी नाम की कोई चीज़ नहीं होती है, यानी कि ना ही टीचर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है ना ही स्टूडेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो अपने लिए हम खुद ही सवारी अपने सामान की खुद ही जिम्मेवार है, यहाँ पर वो रूल लागू होता है। देखिए कभी-कभार ये देखा जाता है कि ONLINE study जो है वो टाइम कंज्यूमिंग बन गई है। क्यों? क्योंकि अगर आपको कोई भी क्वेरीज पूछनी है, अगर आपको कोई भी डाउट्स पूछने हैं, अपने डाउट्स क्लियर कर रहे हैं, तो जो हमारी ट्रेडिशनल क्लासेस हैं उसमें तो बहुत इजी होता है, हम नेक्स्ट क्लास में जाकर अपने टीचर से डायरेक्टली सवाल कर सकते हैं, डायरेक्टली हम अपनी क्वेरीज को पूछ सकते हैं। बट ONLINE study में काफ़ी टफ हो जाता है। क्यों? क्योंकि आपको टाइपिंग करने में टाइम लगता है, आपको अपना मैसेज रिकॉर्ड करके भेजने में काफ़ी टाइम लगता है। एक और इसका डिसएडवांटेज है वो ये है कि यहाँ पर टाइम मैनेजमेंट करना बहुत मुश्किल है। क्यों? क्योंकि आपको पता होता है कि कॉलेज में तो आपको जाना है, एक सीमित समय है, एक निर्धारित समय है, आपको उतने बजे ही जाना है, स्कूल उतने बजे ही जाना है। बट ONLINE study करते हुए क्या आप खुद के एक तरह से मालिक बन जाते हैं, आपका खुद पे होल्ड होता है, तो आप आलस के चलते कभी-कभार आप और दूसरी चीज़ों के चलते, सोशल मीडिया के चलते आप online क्लासेस को इग्नोर कर देते हैं और टाइम असाइन नहीं कर पाते, इसके लिए टाइम मैनेज नहीं कर पाते, जो कि आपके लिए एक बहुत बड़ा सरदर्द बन जाता है, जो अभी आपको टेंशन नहीं देता है, बट आप जब बट बाद में आपके लिए एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम खड़ी हो सकती है। क्यों? क्योंकि आप धीरे-धीरे कर कर इतना ज़्यादा कंट्रोल अपने ऊपर से खोते चले आए हैं, आपने इतनी क्लासेस मिस कर दी हैं online क्लासेस, तो कहीं ना कहीं आपको बट जो तैयारी का बर्डन है एग्जाम टाइम में वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो देखा जाए तो टाइम मैनेज करना online क्लासेस में, online स्टडीज़ में बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप नहीं करते हैं तो फिर आपको बहुत बड़ी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। देखिए, कहीं ना कहीं online क्लासेस जो हैं हमें बाउंड बना देती हैं, यानी कि हमें एक, हमारी मजबूरी है कि हमें एक कमरे में ही रहना है, हमें एक रूम में बंद होकर study करनी है। तो कहीं ना कहीं हम थोड़े टाइम तक, स्टार्टिंग में तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है कि हाँ हम ONLINE study कर रहे हैं, बट कुछ टाइम के बाद यही चीज़ें हमें काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांगली हमें परेशान करने लग जाती हैं, हमें टेंशन देने लग जाती है, क्योंकि किसी से इंटरेक्शन नहीं है हमारा और हम एक कमरे में बंद हुए जैसा महसूस कर रहे हैं। लास्ट जो इसका डिसएडवांटेज है वो ये है कि कभी-कभार ऐसा देखा गया है कि online फ्रॉड भी हुए हैं, चीटिंग भी हुई है, किसी ने बेवकूफ़ बनाकर स्टूडेंट से पैसा ले लिया है और क्लासेस नहीं प्रोवाइड किया, तो ऐसी स्थिति भी देखने को मिली है online क्लासेस में, online स्टडीज़ में। तो गाइज़ ये तो थे आपके कुछ advantages and disadvantages online classes पर। हम, मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेकर आऊँगा कि आप ONLINE study घर पर ही करके कैसे आप exams में अच्छा स्कोर कर सकते हैं। तो वो जो tips रहने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है, आपका बहुत मदद करेगी आपको study में, online क्लासेस लेने में, आपको ONLINE study करने में। और हाँ, हमें कमेंट बॉक्स में आप ज़रूर कमेंट कर कर बताइए कि online क्लासेस आपके लिए बेनिफिट दे रही है आपको, या फिर आपको भी disadvantages का सामना करना पड़ रहा है, या आपके लिए फ़ायदा है या आपके लिए नुकसान है। तो अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर कीजिए दूसरों के लिए कमेंट बॉक्स में। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, लाइक कीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कीजिएगा और ज़रूर देखिएगा हमारी, मिस मत कीजिएगा आप, आप ज़रूर देखिएगा क्योंकि बहुत बेनिफिट मिलने वाला है आपको उस वीडियो से। तो नेक्स्ट वीडियो हमारी होने वाली है किस पर, कि online जो क्लासेस है उसको, उसके चलते ONLINE study करके हम कैसे अच्छा स्कोर कर सकते हैं exams में। तो ये टॉपिक रहेगा हमारा। चलिए तब तक के लिए बाय बाय।